तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं, आज से क्लास में पैराबोला का सवाल करेंगें आज हमारा पैराबोला का लास्ट क्लास है पैराबोला के क्लास, हम लोग लास्ट क्लास में भी पैराबोला के कोशन किये थे आज भी पैराबोला के सवाल करेंगे, सवाल करना है अगले class से हम लोग ellipse start करेंगे, रही बात कि parabola पर और practice करना है, उसके लिए मैं एक नया class start करूँगा, जिसमें हम लोग से इस parabola के सवाल करेंगे, ओके, तो अब वैसे बहुत question कर भी चुके है, theory पर टेवे question parabola के, तो उसको कर लो, और आज से class का कर लो, फिर हम लोग अगल ना, parabola के class upload को upload हो जाया करेगा, मिल जाएगा, तो चलो, अब start करते है, parabola को question करना, तो देखो बचो, आज से class का पहला सवाल है, बढ़िया question है, ये question भी न, common tangent पहले, जैसा कि मैं last class में भी तुम लोगों को बोला था, कि common tangent का सवाल, आता है exam में, common tangent और slope, ये न, ये दो question मतलब आपका जो भी, जितने भी shift होंगे, कहीं किसी ने किसी shift में आही जाएगा, okay, coordinate geometry की बात कर रहा हूँ, तो इसमें देखो, the slope of the line, touching the parabolas, मतलब एक लाइन है, जो parabola this और this parabola को touch कर रहा है, तो उस line का slope निकालना है, मतलब दो अलग-अलग parabolas दिये हुए है, उन दोनों parabola पे एक ही line tangent है, मतलब दोनों line को touch कर रहा है, touch करने का tangent है, तो उस tangent line का slope निकालना है, आई बात समझ में, समझ गया, तो अगर समझ में आ गया है, खुची हो पाएगा, तो वीडियो को pause किजी और खुची किजी ने, तो मैं बता ही रहा हूँ, ठीक है, करो खुच से, तो मान लो, जैसे ये y square equal to 4x है, 4x है, उसका तो ऐसा graph बनेगा, ठीक है, ये parabola बन गया, next one is what, x square ये क्या हो गया है, y square equal to 4x, ये first parabola है, ठीक है, दूसरा parabola गया है, x square equal to minus 32y, ये downward parabola है, तो इसका equation क्या हो गया, x square equal to minus 32y, this is second parabola, आई बात समझ में, अब कोई line है, जो दोनों पर tangent है, तो कुछ ऐसा बनाते है, कोई line है, जो क्या है, दोनों पर tangent है, ठीक है, ये line L है, मान लो, ये line L है, ठीक है, ये straight line है, ये parabola, first parabola और second parabola पर दोनों टेचेंट है माल लो यहां पे पॉइंट माल ली जिलेट से पी की है और यह पॉइंट माल लो तो पैरा बोला इस पैरा ब meget वन को पी टच कर रहा है और पैरा बोलाㅋㅋ कू को सोरी पैरा बोला टू को कूट पे सअ यह चाहिए तवीना दोनों पएराबोला ऒषम लोग लिखेंगे वह हम लोग शलो फॉर्म। us वान्देशन आपको पटाोना चीए कंडिशन ओफिरेफॉr टेंजेट पटा होना की मानदारी से सोच हो पता है भूल गये तो फॉप क्पेरां पहला यह वाला पैराबुला है y square । इक क्षे में होता है याद आगर है वाला पैराबुबला है Papa इसके लिए the लिए करते हैं इसकी लिए व्ų Commissioner 2000 क्या होता है जाहें यहां पे क्वेलिई बताओ क्या है अगर मैं compare करूं compare करूंतो फूर A equal to 4 तो यहां से a की value 1 आ गई तो for this parabola for parabola 1 equation of tangent क्या होगा लिखते हैं अच्छा मैं यह सब लिख के बता रहा हूं g में सब लिख रहा है नहीं g में तो roughly आप लो कैसे भी करोगे तो मैं लिख के बता रहा हूं for for parabola first equation eot का मतलब है बच्छो equation of tangent क्या होगा y equal to mx plus cc का value a by m a की value क्या है one one by m हो गया ठीक है तो यह बन गया mx general equation के फॉर्म में लिख देता है ax plus by plus c के फॉर्म में mx minus y plus one by m equal to zero ठीक है यह एक straight line equation हो गया मतलब इस टेंजेंट का equation हो गया इसको first और second माने हुए तो इसको third मान लो ठीक है इसको third मान लिजे third equation now for this parabola for parabola two second जो parabola उसके लिए टेंजेंट का equation क्या होगा for parabola two equation of tangent क्या होगा अब बताओ मुझे x square equal to minus 4 ay के लिए condition for tangent क्या होता है बताओ y equal to mx plus c c का value क्या होना चाहिए क्या होना चाहिए am square क्या होना चाहिए plus में am square देखो a by m minus a by m minus am square plus am square समझ में आ गया y square equal to 4a x y square equal to minus 4a x x square equal to 4a y और x square equal to minus 4a y a by m minus a by m minus am square plus am square तो यह क्या होगा plus am square तो इसके लिए a की value अगर मैं देखूं इसको देखो x square equal to minus 4a y से compare करो तो 4a की value हो गई 8 और स्वारी डारेक्ट बता दिया मैं 32 तो a की value आ गई 8 8 8 1 में 8 चल रहा था चले लिए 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 पहले तो a की value 8 आ गई तो यहां से for this parabola parabola क्या है माइनस 32y है ना माइनस 32y है इसके लिए a का value कहा है एक value 8 है लो 8y लिख दो 8m square clear है चलो तो अब क्या हो जाएगा बताओ equation of mx minus y plus 8m square equal to 0 this is what this is second parabola यह क्या है parabola इसको 4 मान लो ठीक है अच्छे यह दोनों किस state line का equation है इसी tangent का है दोनो equation number third और equation number four same line को represent कर रहा है अब click कर गया हो अगर last class attend किये होगे तो click कर गया होगा कि मतलब एक ही equation अगर दो अलग-अलग sorry दो अलग-अलग equation एक ही curve को represent करता है है दो अलग-अलग equation मतलब equation दो हो और कर्फ एक ही कर्फ को represent करता है तो क्या होता है क्या होता है उनके जो एक वेरिबल्स के coefficients होते हैं उनका ratio equal होता है और constant term का भी ratio equal होता है constant term का ratio गर equal नहीं होता था तो कर्फ दो अलग-अलग कर्फ हो जाता था तो पैरलल हो जाता था है ना यहां पर क्या होगा एक्स का coefficient y का coefficient और constant term का coefficient का ratio सेम होगा क्यों होगा क्योंकि यह दो अलग-अलग equation एक ही कर्फ को represent कर रहा है और वो कर्फ क्या है गर्फ कर्फ से ना आप लोग को समझ में आता है कि कोई टेढ़ा सा लाइन कर्फ का मतलब इस्टेट लाइन भी एक कर्व है वह एक स्ट्रेट करव है आई बात समझ में तो देखो अब क्या करेंगे बताओ चलो पहले यहां तक लिखो तो देखिए बच्चों यहां तक लिख लिए अब हम लोग क्या लिखेंगे एज एक्वेशन 3 & 4 एज यह मैं यहां पर जो फिगर बनाएंदा उसको रफ कर दिया एज एक्वेशन 3 & 4 रिप्रेजेंट अच्छा यह ना फिर बोल रहा हूं मैं समझाने के लिख रहा हूं आप कॉपी में आप भी लिख ले ना इसको लिख लेना रिविजन में काम आएगा वैसे तो जी में यह सब लिखने मत लगना इसी में टाइम निकल जाएगा उतना तो कॉमन सेंस है सर एक्वेशन 3 & 4 रिप्रेजेंट सेम स्ट्रेट लाइन सेम स्ट्रेट लाइन तो रिख लो एक्वेशन यहां पर क्या है एम है और इधर भी एम है वहां पर य का कॉफेशन क्या है माइनस वन और इधर है यहां से यह एम कट जाएगा वन आ गया इधर भी वन तो मतलब वन बाई एट म स्कुर्ण यहां आएगा एम मल्टिप्लाइए हो जाएगा तो यह गया हो जाएगा 8m क्यूब इकॉल टुवन तो एट एम क्यूब इकूल टुवन आ गया बच्छो तो एम क्यूब क्यूब क्या गई वन बाई एट आ गई तो एम की वैल्यू क्या होगे एम की वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाई टू देगा ना बाकी के दो इसके तीन रूट्स होंगे दो रूट्स इमेजनरी होंगे एक रूट बस जो यह से मतलब आपने को तो इसमें स्लोपी पूज रहता गय तो दूसरा method use करते हैं, use नहीं करते हैं, करते हैं, दूसरे method से question करते हैं, देखो, parabola ये दिया हुआ है, तो इस parabola के लिए tangent का equation लिख लो पहले, तो अगर मैं इस parabola के लिए tangent का equation लिखूँ, तो क्या होगा बताओ, y square equal to mx plus c का value, a by m, a की value 1 है, देख चुके हैं, तो 1 by m हो है, है ना, आरे ये बात समझ में, अब सुनो, यही straight line, इस line पे p पे अगर tangent है, आगे चलकर इस दूसरे वाले parabola, parabola 2 पे q पे tangent है, तो q का कुछ तो कुछ point of intersection होगा, q का जो point of intersection होगा, किसका, मतलब इस parabola और इस tangent का, parabola 2 और इस tangent का, यह जो point of contact बोलो, ठीक है न, इसका coordinate होगा, या point of intersection, बोलो, intersection बोलना सही नहीं है, intersection से कुछ step का फिलाता है, कुछ ऐसा, है न, एक मिनट, तो, आप बोलो, यह point of contact का coordinate, कुछ तो coordinate होगा, वो कैसे find out होगा, वो, इस straight line, मतलब इस tangent line के equation, और इस parabola के question को solve करने से होगा, होगा, तो, इसको मान लो, equation number 3, ठीक है, औ और from second and third से हम लोगों क्या मिलेगा, y, अच्छा, कैसे solve करते हैं, y की value कुछ में रख देंगे, तो from second and third करो, from second and third, we get, from second and third, we get, दिखते हैं क्या मिलता है, तो x square equal to minus 32, y की value क्या है, mx plus 1 by m, है न, चलिए, इसको solve करते हैं, तो यहां से अपने को क्या निकलना है, y की value रख दिना, m की value निकलना है, तो यह क्या हो गया, x square equal to minus 32, mx minus 32 by m, हाँ या न, होगा, यह जो RHS में है, उसको LHS में ले आओ, देखो, हम लोग x की value नहीं निकालने वाले हैं, ऐसा मत्सोजन x की value निका देखे, यहां पर आप लोगों ने quadratic equation का concept काम आएगा, अगर पढ़े होगे quadratic equation तो, नहीं पढ़े हो तो एक और method में बता ही दिया हूं, यह प्लस हो जाएगा, और यहां पर प्लस 32 by m हो जाएगा, अब सुनो, हम लोग quadratic equation में पढ़े हैं, कि अगर कोई भी जैसे quadratic के roots, real और equal होते हैं, कब होते हैं, roots किसी भी quadratic equation का roots real और equal होने का मतला, अगर मैं upward parabola बनाओ, अगर quadratic equation क्या represent करता है, है God right akan QA click कर بोता है देको और liquid equation heInter oikeилиsteak कर न्होंता है क्वारियतीक expression क्थरए कहोता हैै पैर बोलिक क्रव होता है तो मानön hai तो मांन لو कोई Shekin прот SMWS يعाण ह लो 1 अगर ए ग्रीटर दें drowned एंशार पॉजितीव प्रेड़ प्याद प्याइकवोला और यय ribbon करता है roots real and equal ऐसा कुछ होगा मतलब कहने का मतलब है यह जो straight line है यह 10 कौन सा है x-axis है जो x-axis है वो इस parabola पे क्या है tangent है है ना tangent कब tangent होगा जब देखो x में equation है जब d का value क्या होगा equal to 0 होगा है ना तो उसी तरह यह जो line है इस parabola पे tangent हा कब होगा जब d का value 0 होगा d का value 0 होगा तभी ना tangent होगा वैसे अगर कहो तो इसके तो दो roots होगे x के दो value आएंगे दो value का मतलब दो बार touch करना या दो बार cut करना तो यह तो एक ही बार हो रहा है मतलब दोनो x का value एक ही होगा एक सीम होगा तभी ना एक ही बार cut कर रहा है दो बार करता तो d greater than 0 आता तब intersecting करते हुए निकलता यह देखने टच करते हुए निकल रहा it means x की 2 value तो आएगी क्योंकि यह x में quadratic equation है 2 value तो आएगी बड़ दोनों value सेम होगी सेम होने क्या मतलब है किसी भी quadratic equation के root सेम कब होते है जब d की value 0 होती है तो d की value को 0 यहाँ पे करके है हम लोग m निकाल लेंगे तो d का value क्या होता है b square minus 4 ac तो d का value बताओ क्या है यह b का value है b square minus 4 a का value 1 है c का value क्या है 32 by m equal to 0 होगा d का value 0 की को ला गया वीडियो को पाउसर के लिख लो मैं रफ कर रहा हूँ उपर तो यहाँ से कितना हो जाएगा यह 32 square 32 का square हो गया m square equal to 4 into 32 by m 32 से 32 to cancel हो गया यह m इधर आ गया तो m cube हो गया 4 by 32 32 4 एड़ जा 1 by 8 तो m cube का value कितना आ गया देखो उस टाइम भी 1 by 8 ऐसा कुछ आया था ना भी उस first method से तो m की value यहां पर कितनी आ गई दो roots imaginary होंगे तो imaginary अपने को नहीं निकालना है यह हो गया आया समझ में तो है ना दूसरा method देख लिए d equal to 0 लगा के देख लिए और एक क्या देख लिए कि एक ही दो अलग अलग equation एक ही कर्व को represent करता है तो constant term का ratio और जो variables के ratio होते हैं वो सब same होते हैं एक उस method से कर लिए आई बात समझ में अच्छा concept revise हो गया अगला question करते हैं लिख लो now question number second देखो आज से class का दूसरा सवाल इस सवाल से भी हम लोग एक अच्छा concept सिखेंगे इसको दूम ध्यान रखना है देखो क्या है question आता है question लिखा हुआ है एक से एक सिकूल टू वाइस कर अलब पैरा बोला है ठीक है तो इस स्ट्रेट लाइन और इस कर बीच का सौटेस्ट डिस्टेंस निकालना है तो पहले पर अपना फीगर बना लेते हैं कैसा बनेगा यह कैसा दिखेगा ओके इसका पहले हम लोग क्या कर लेते हैं फोटो बना लेते हैं कैसा दिखेगा यह तो देखो सबसे पहले पैराबोला है y2 equal to x मतलब राइट वर्ट पैराबोला ना यह कुछ ऐसा बानलो यह पैराबोला बन रहा है और यह स्ट्रेट लाइन यह कौंचा पैराबोला है y2 equal to x इसमें a की वेल्यू क्या है बच्छो एक वेल्यू है 1 by 4 है अगर कंपेर करोगे y2 equal to 4 ax से तो a की वेल्यू 1 by 4 है पैका अब अब देखो यह इस्ट्रेट लाइन कैसा बनेगा एक्स को 0 करोड की की वेल्यू अब पैराबोला के बिच का सवचाश डिसनस है थीक एक बाल बताओ जैसे माल लो मैं तो तुम लोगो एक लाइन दे दिया और एक पॉइंट दे दिया पूछूंगा कि इस पॉइंट और इस लाइन के बीच का सॉर्ट इस डिस्टेंस क्या है तो आप बोलोगे सर यह इस पॉइंट से स्वे परपेंडिक्लर डाल दीजिए तो देखो इस से हिंट में लेके आपको यह समझाने के कुशिश करूँगा मैं कि जब भी सॉर्ट इस डिस्टेंस की बात हो ना किसी भी दो कर्फ के बीच का सॉर्ट इस डिस्टेंस पूछेगा ना तो करना क्या है उन दोनों कर्फ पे जो नॉर्मल लाइन होगा ना जो नॉर्मल मतलब जो लाइन इस जो लाइन इस स्डेट लाइन पे भी पर्पेंडिकुलर हो और इस कर्फ भी मतलब दोनों को यह कम फुर पोले कि यूंब मैं यह कर वी है तक है इस ऐसा जा रहा रहा इन दोनों बीच कर करद सॏटेज्टेंस क्या होगा ऐक ऐसा लाइन के बीच के अलॉं सॏटेज दिश्टेंस होगा जो दोनों करभ प्र क्या होगा पर्पेंडिकुलर होगा मतलब दोनों करव के लिए किसका काम करेगा नॉर्मल का काम करेगा आया समझने तो इसको नोट करके लिख लो तो दा शॉट इस दिसटेने बिट्विन तो को इसको नोट करके लिख लो लिख वा देता हूं में नोट करके दियां रखना इसको थे सॉटेस्ट स्य दिस्तेंस बित्विन तो कर्ण स कुछ बेट्विन टू कॉस क van belang गामन नॉर्मल किसों करोमन याsomक नॉर्म इसको आप लो लिख क्या तो इसको आप लो लिख लो को लॉंग common normal common normal के लॉंग होता है इसी concept को सिखाने के लिए हम यह पर लेके आए हैं ठीक है तो अब है इनके common normal के बीच का distance distance निकालना है अच्छा यहां से एक और चीछ सिखाएंगा एक और concept सिखाँगा सोचने का तरीका है कोई concept नहीं है एक सोचने का तरीका वो भी है ठीक है देखो अब अगर हम लोग मान लो जहां पर यह वाला point मान लीजिए M है ठीक है और यह वाला point मान लो N है अगर हम N का coordinate निकाल दे और N से इस straight line का perpendicular distance निकाल दे तो अपना जो answer आ जाएगा तो अब मुद्दे की बात है कि Sir N कैसे निकालेंगे इस पैराबोला पर जो वो point N है point of foot of perpendicular कैसे निकालेंगे यहाँ पर तो इस एक का value क्या था यहाँ पर एक का value 1 by 4 था तो मुझे यह बताओ कि अगर पैराबोला अपना y square equal to 4 AX होता है तो उस पैराबोला पे हम लोग को क्या गया है एक सिकुलट क्या हो जाएगा 8 square और y equal to 280 इस पैराबोला पर कोई भी point हम मान सकते है न bonne इस पैराबूला पर अगर कोई भी point parametric form में मानना है तो यह मान सकते हैं तो चलो मान लेते हैं ठीक है तो एका वेलिए क्या है वन बाव 4 तो 1 बाय 4 Qo t2 तो हम कह सकते हैं यहाँ पे t2 by 4 क्या होगा ती स्क्वरफफफफूर क्वा एक oluyor 1 by 4 है न तो 2 by 4 बोले तो 2 by 4 बोले तो 1 by 2 और यह यह टी by 2 क्रेड हुआ यह क्या होगा है coordinate of n हो गया ठीक है ना coordinate of n क्या होगा यहां पर तो यहां पर लिख ले ना यहां पर coordinate of n क्या हो गया है t square by four comma two by t समझ में आ गया ने कैसे लिए two eighty तो एक वैली one by four था तो two by four one by two हो गया तो टी by two आ गया ठीक है अब कैसे करेंगे अच्छे इस स्ट्रिट लेंग का एक्विशन क्या दिया हुआ है इसके एक्विशन अगर मैं एक्स को दर भीजनो तो y equal to x plus one है है ना अब देखो अपना मुद्द है यहां पर ने टी का वेल्यू निकालना है सो जो टी का वेल्यू कैसे निकल लेगा बता यह टी का वेल्यू कैसे निकलेगा how to find out value of टी का वेल्यू कैसे find out करें इस स्ट्रेट लाइन का स्लोप M है इस स्ट्रेट लाइन का स्लोप M नहीं है वन है है ना तो यह जो MN है इसका स्लोप कितना हो जाएगा इस MN का स्लोप हो जाएगा माइनस वन ठीक है तो स्लोप से तो कुछ पता नहीं चलेगा बताओ कैसे किया जाए सोचो वीडियो को पाउस वरो मैं वेट कर वीडियो को पाउस वरो करें बताओ कैसे होगा बताइए कैसे होगा वीडियो को पाउस वरो करें सोचो समझपा रहे हो कैसे होगा बताओ बोलो कैसे होगा बोलो गोलो तो मुझे कैसे बतासे लगा क्या बोल झाला कैसे होगा सूचते ही आप एक मैंने इंडिर्गन को हिंट दिया स्लोप संद्रेटल 1700 मैं इंडिर्गन को में इंडिर्टल्रेिंड दिया तेसलिए थाDO दखो अगर हम लोग इस एन पर अगर एन पर एगर हम टेंजेंट बना इस पैराबोला के लिए ठीक है ना पैराबोला के लिए क्या करेंगे टेंजेंट बना देंगे तो टेंजेंट का equation में लिखना चाहों तो equation of tangent क्या हो जाएगा इसी का equation of tangent eot का क्या मतलब है equation of tangent यह क्या है यार पूरा ही लिख देता हूं confusion of equation of tangent on n ठीक है न इस equation of tangent इस पर आप मुझे यह बताओ y square equal to 4 ax पे tangent का equation parametric form है क्योंकि यहाँ t में अपना गेम चल रहा है ठीक है न बताओ क्या होगा yt equal to x plus 80 square या देना y1 लिखते हैं तो y y1 तो yt equal to x plus 80 square तो equation of tangent on यहाँ पर कितना हो जाएगा yt equal to x plus a का value क्या है एक का value तो क्या था एक का value क्या था बच्छों 1 by 4 तो 1 by 4 t square तो t square by 4 लिख दू कोई दिक्कत है ना तो यहां से यह क्या हो गया y equal to 1 by t x plus t square by 4 है ना यह tangent का equation आया है अब ध्याम से देखो यह जो line है अच्छा यह यह tangent और यह mn क्या है आपस में perpendicular ही होगा ना होगा ठीक है तो अगर यह tangent और यह line यह line जो पर parabola पर नॉर्मल है यह भी आपस में normal ही है obviously वो नॉर्मल ही होगा तो कहने का मतलब मैं यह कह रहा हूं कि यह वाला tangent और यह जो given स्लोप क्या हो जाएगा स्लोप ऑफ टेंजन्ट यहां पर कितना होगा enact of कह क्यों झेंड-टेंजेन्ट एक्वलटू मैं 1 dollars और इसका यह वल्योट का स्लूक क्या है फटिका यह सैंटना हागी अगया तो यह अ गया गया अगा यान का कोडिनेट 1 by 4, 1 by 2 T square मतलब 1 का square by 4 और 1 by 2 अब N से इस point N का इस स्टेट लाइन से perpendicular distance निकाल दीजे वही इस स्टेट लाइन इस और इस पैराबोला के बीच का shortage distance होगा समझ में आ बस अब अपने को क्या निकालना है क्या यूज़ करना है किसी भी पॉइंट और किसी स्ट्रेट लाइन के बीच का shortage distance वाला फॉर्मूला ए एक्सवन प्लस बीवाई बन प्लस सी अपॉन अंडरूट लिख लो तो बच्रो मैं यहां पर distance फ्रमूला यूज़ करके लिख लिया हूँ इतना तो आता होगा न आप लोगो को यह क्या हो गया बट आफ्सन में कहीं भी ऐसा नहीं लिखा होगा है है ना कहीं नहीं है तो देखते हैं क्या होगा थ्री बैट फॉर रूट टू अब एक काम करो अगर इसको हम लोग नाव रूट टू से मल्टिपलाइं करें तो क्या हो जाएगा थ्री रूट टू एंडर एस्कृरू टू अचा यह क्यों ऐसा सोचें कि अप्सन नहीं दिया था जो अपना आनसर आया था वह अप्सन तो नहीं था नकाना अपना आनसर ही आया था सोचे कि देख संदे के सोचे कि अच्छा रूप टू से मल्टिप्लाई किया गया है तो आंसर होगे आपना आया समझ में वहाँ पर ठीक है तो ओफशन एफ और अमेरिका इस दो करेक्ट आंसर आगया समझ में अब देखो इसका एक दूसरा तरीका मैं बताऊंगा समसिखाता हूं पहले इसको लिख लो फिर सिखाता हूं देखो चलो रफ कर दिया उसको यह कोई दूसरा थरीका नहीं है यहां पर देखो अभी जो मैं सिखाऊंगा न इसके लिए आप लोग अगर मेरा पैराबोला का लेक्चर जिसमें हम लोग किसी भी पैराबोला पे जो हम लोग पैरामेटर कॉडिनेट करते हैं मानते हैं कैस से 80,280 हीं 10 ट्रायल से हम लोग सोचे थे चलो यह ले लेते हैं हर जगह यहीं लिया गया है तो हम लोग ऐसा मान ले के अब यूज करने लगे हैं तो एक वैल्यू तो चलो यहां पर 1 by 4 है लेकिन अब अगर मैं ऐसे ही सोचू कि अपने पास मान लो y2 equal to 4x ना होके पैराब यहां नहीं थे कि यह नहीं का जो य कोडिनेट आए वो स्कुर्य रूट में ना आय तो एक्स को हम पर्फेक्ट स्कुर्ड जैसा मान लिए मालो यह 80 स्कुर्ड वाली तब यहां पर 4a स्कुर्ड हो गया था तो वाई का वेलेव टूएटी प्लस माइनस में आ गया था इसा अगर x को हम x को हम लोग t square मानेंगे तो y का value t आ जाएगा तो मैं यही सिखाने की कोशिज कर रहा हूँ कि आप अपने मन से तुम लोग ये भी ऐसा सोच सकते हो जैसे मान लो आप x को मान लिए x1 तो y1 का value ऐसा मान लिए x1 square लेट से x की value x1 square तो y की value क्या हो जाएगी x1 आ ज t square, t हो गया अब simple सब कुछ वही है कि इस line का slope यह तो इस line का slope है equation है इस line का slope कितना हो जाएगा one और कैसे किये थे टेंजन का equation क्या था y t equal to x plus a t square a का value क्या है one by four है न और t square by four ठीक है तो y का value क्या हो जाएगा one by t x plus t square by four तो यहां से compare कर देंगे one by t equal to one तो t का value भी one ही आ गया t का value अगर one आ जाएगा तो तो कुछ गर्बट तो नहीं है न हाँ ठीक है तो यह क्या हो गया one comma one हो गया कुछ गर्बट लग रहा है मुझे यार ठीक है one comma one है यह कोडिनेट मान लिए है तो पैरा बोला का equation हो गया है वाई टी कुल टू यह equation है न है अगर हम एक का value यूज ही नहीं किया है तो यह तो इसके लिए जब 280 प्लस 80 स्केर होता पैरा बोला उसके लिए लोग यह ले सकते थे अब इसमें टीका इसको यह कैसे निकालेंगे यहां पर टीका वैल्यू कैसे निकालेंगे सोच हो इसमें टीका वैल्यू कैसे किस से निकालेगे बताइया आया सम्हें मैं टेकर वैल कैसे किसी िवी पॉइंट पे टी-कोल टु जीरो होता है टेंजन के डिविश्èle का डिस्ट इनेट क्या आ जाएगा वाई वाय वाई वं यीवान के वेल्यू है किसे रिप्लेस करें एक्स प्लस एक्स वन एक्स क्या है टी स्क्वेर बाइट तो यह हुगा यई इकल टू प्लस टी स्क्वेर बाइट तो य की भैली हो गई एक्स अपाउं टूट अच्छा यह मैं दिसले बता रहे हैं एक ही जगह मतलब यह हो जाएगा टी एपाउन में इसके भी जाएगा तो टी बैट टू हो जाएगा ठीक है अपने पूरा मतलब दिमाग खोल के रखना है कि किस तरीके से करने से इजी हो जाएगा ऐसा भी कुछ मान सकते हैं तो फिर वहां पर टी के वैल्यू में थिक्कत आ स्क्राइश करा हो जाएगे वन टी का वैल्यू इस के सिसमें बै ॉच्पलं के बिच का श्रीट के बिच बहुए temper Taclo Cam listen अगल हो समझ में तो यह दूसरा वैलमें चर्ठ कि उसीखा क्या बताया दूसरे वाले मेटेसे कि इस पेराबोला पे chalk और भीश तो y के value t आ जाएगी easily ए लेने की ज़रूत भी नहीं थी समझ में आया अब वो जो 80 स्क्वेर कॉमा 280 वो हम अपना ही बनाया वो ऐसा कोई प्रूफ नहीं है वो ऐसा कुछ भी मान सकते हो फोर टी क्यूब ऐसा भी कुछ मान सकते हो अपने मन से तो फिर वो दिक्कत करेगा ना कल्कुलेशन इजी बनाने के लिए वो एक स्टेंडर्ड फॉर्म मेट है वो है ना चलो लिखो फिर अगला कोशन करते हूं कि ना नेक्स्ट कॉर्शन इस कॉर्शन में है दा एंगल बेटिविन दा टैंजेंट्स टू दा कर्व अच्छा यह कर्व दिया हुआ है ठीक है इसके किसी भी दो पॉइंट पे दो टैंजेंट बनाये हैं एक पॉइंट है 2,0 और एक पॉइंट है 3,0 इन दोनों 2,0 पे 2,0 पे 2 टैंजेंट बना है तो कुछ ऐसा मान लेता है अरे कहीं मान लो ना दो पहले टैंजेंट ही बना लो फिर करेंगे वो सो तो यह मान लो 2,0 है और यह 3,0 है तो इनके बीच का यह एंगल पूछ रहा है ओके यह इस कर्व का एक्विशन क्या है वाई कॉल टू x square माईनES 5x ब्लस 6 तो देखो दो टैंजेंट की बीच का इंगल पूछ रहा है मतलब हिंडरेक्ली दो फ्टैट लाइन के बीच का इंगल पूछ रहा है और दो श्तैट लाइन के पता हो नहीं कि नका स्लोप पता हो ना चाहिए अगर उनकी बीच का इंगल theta होता है तो टै सक डीकुलब प्रिक प्लस है। सकते हैं और आधु है। तो X into X 1 to 3 है, minus 5, फिर इस X को किस से replace करेंगे, X plus X 1 upon X plus X 1 by 2 plus 6, इसको simplify कर लो, यह हो गया, Y by 2 equal to 3X, है ना, minus 5X minus 15 plus 6, यहाँ पॉन में 2 हो गया, LCM ले ले लेते हैं 2, तो यह हो गया, Y equal to 6X minus 5X minus 15 plus 6, 2 to cancel हो जाएगा, LCM लेने के बाद, यह 2, यह 2 cancel हो जाएगा, तो यह हो गया, 5X minus X, 6X minus 5X, X हो गया, और यह कितना हो गया, Y equal to X minus 9, यह आ गया, equation of tangent at A, दीचे ना, तो इस tangent का equation क्या हो गया है, लिख लिदे इसको फिर आगे करते हैं, लेखो, लिख लिख लिदे बच्रो, अब हम लोग क्या करते है, equation of tangent at B, equation of tangent at B, B क्या है, 2,0, टू कोउमा 0 पर निकाल दो, इसी पेराबोला पर यूज करेंगे तो y को रिप्लेस करेंगे y प्लस y1 y1 तो इसमें भी जुरू है by 2 equal to x को रिप्लेस करेंगे x x1 से minus 5 x plus x1 by 2 plus एक देगो point form कितना यूज हो रहा है कितना अच्छा है यह तो यहां से मैं directly लिक रहा हूँ यह 4x minus 5x minus 10 plus 6 कोई गरबर नो गरबर तो y equal to आ गया minus x 4x minus 5x minus x और यह हो गया minus 4 तो इस tangent का equation क्या आ गया एक state line इस state line का equation यह हो गया ठीक है चले अब देखो आगे करते हैं इसको रफ कर दो वीडियो को पाउसर के लिख लिए नाव अब एक बात बताओ इस tangent का slope मान लो m1 है ठीक है ना इसका slope मान लो m1 है m1 का value 1 है इसका slope मान लो m2 है तो m2 का slope क्या है m2 का value minus 1 है और इनके बीच का एंगल मान लेते हैं theta है 10 theta पता है न 10 theta equal to क्या होता है m1 minus m2 upon 1 plus m1 into m2 लेकिन उसके पहले यह जड़ा देख लो कहीं इन दोनों tangent का जो slope है उसका multiple minus 1 के equal तो नहीं आ रहा चलो करके देखता है m1 1 है m2 minus 1 यह तो दिखी रहा easily m1 into mt का value कितना आ रहा है it means what it means इनके बीच का एंगल कितना है 90 degree मतलग यह दोनों tangent आपस में perpendicular होंगे और अगर perpendicular होंगे तो इनका locus क्या होगा कोई बताएगा इस point of intersection का locus क्या होगा इसका locus कहलाएगा director circle या फिर उसी को directrix बोलते हैं तो अगर यहां पे बोल देता कि इस point of intersection का locus निकालने के लिए और अगर 90 degree angle था तो directrix होता तो इस equation का अपने को directrix निकालना था और मैं directrix निकालना है starting के दूसरे या पहले या दूसरे class वगर पहले तो नहीं दूसरे या तिसरे class में बताया हूँ यह standard form तो नहीं है नेक्स करते हैं लिखो चलिए बचो ना दर नेक्स कोशन इस यह देखते से बन जाएगा बहुत इजी सवाल है यह मैं लिए हूँ इसलिए में आया वाता कोशन तो दिखाने के लिए देखो ऐसे भी कूशन में आते हैं कितने सिंपल कोशन है आ जाए इसके अप्ट टैंजेंस ड्राउन फ्रॉम आ पॉइंट पी टुड़ा पैरावोला यह पैराबोला है कुछ एसा पैराबोला है वाइच्वेर इक्स फूर एक्स इसके किसी पॉइंट बाहर पॉइंट पी से इस पे दो टैंजिट बना है ठीक है दो टेंजेंड बना है जर्ट यह फिगर ठी़ रहे है यह जो टेंजेंड बना है तो और उनके बीच के अंगल नाइंटी डिग्री है तो इस पॉइंट पी का लुकस पूछ रहा है डिरेक्ट्रेक्स होगा और क्या होगा दो परällenगो पर दो टेंजेयंट अगर पर TECLOR किसी पैराबोला पे तो हुए उनके intersection locus होते हैं point of intersection का locus directrix होता है या अगर direct circle भी बोल सकते हो जो parabola को जो direct circle होता है वो directrix ही होता है है ना तो straight line होगा उसका equation क्या होगा directrix का equation क्या होता है x equal to minus a for this parabola a का value क्या है 1 है तो x equal to minus 1 देख लो option x equal to minus 1 b for bombay is the correct answer आया समझ मैं लिखो ना बच्चो next question बहुत easy है यह भी देखो parabola has quick parabola है जिसका the parabola has origin as its focus quick parabola है जिसके लिए origin किसा काम कर रहा है focus सा काम कर रहा है ठीक है यह origin ही focus है मतलब focus किसी parabola का zero zero है आप forward downward कैसा भी हो सकता है अब देखते हैं कैसा होगा forward downward right या left कैसा होगा and the line x equal to 2 is the directrix यह x equal to 2 ठीक है यह directrix है तो यह जो line होगा मतलब directrix पीछे होता है ना parabola के जो जिदर उसके मुह खुले open mouth होते हैं तो directrix पीछे होगा तो parabola ही side होगा तो कुछ ऐसा होगा parabola है ना अच्छा मैं ऐसा ही क्यों रहा है क्योंकि जो इसका axis होगा वो focus और directrix focus से निकलने वाला line अब अपने को वर्टेक्स निकला है यह वाला point निकला है देखो खोपरी लगाते हैं वर्टेक्स और focus के बीच का distance वही होता है जो वर्टेक्स और इस directrix के बीच का distance होता है यह हम लोगों पता है यही तो property of parabola है यह तो definition बोलता है f v equal to vm होगा तो 00 और यह वाला point क्या होगा 2,00 hoogen सब्सक्राइक के लिए 10,00 के सब पढ़ा हो nam में वर्टेक्स जाके लिखाओं न बहुत यह अपने की पता होता ता तो यह कि ये distance और यह distance in क 출 movie और यह सौ 바ल होता है अब एधा बार बन collateral बोलू다가 लिख लेना क्यों होता है अगर वैसा अपने सब दो में लिख लेना अगर समझ में तो आई गया होगा अपने वर्ड में लिख लेना आप लो अगर ना बच्छो नेक्स्ट कोशन इस यह भी अच्छा कोशन है तिक ना प्रिबिएस यह आया हुआ सवाल है देखो पढ़ते हैं डेक्विश्चन ऑफ टेंगे टेंजिया प्राबोला य स्कूर एक्स प्लस टू इक पैराबोला दिया हुआ है य कुल टू वाइट स्कूर इकल टू एक्स मंदब राइट वर्ड पैराबोला एक वेलू इसमें क्या है टू है है ना एक फोर एक्स ए इस पर टेंजेंट बनाना है एक्स को जीरो रखेंगे तो य की वेली टू आईगी मतलब कुछ ऐसा एक टेंजेंट जा रहा है इस टाइप से यह वाला कुछ पॉ पॉनच है कहहीं पर इस स्ट्रेट लाइन पर कहीं पर बी एक पॉइन लेंगे और उस पॉइंट से अगर हम टैंजेंट ड्रॉइ कहीं इक पॉइंट लेना है और उस पॉइंट से गर हम एक टैंजेंट ka treating ना यहां भी ले सकते हो यहां भी यहां भी यहां भी कहीं भी तो वो जो टेंजेंट ड्रॉ होगा ना वो प्रिवियस टेंजेंट के पर पेंडिकुलर होगा मतलब एक और टेंजेंट इस पे बनाना है कहने का मतलब है कोशन मैं एक और टेंजेंट चलो मैं बना देता हूं कह तो कहा है कि यह दोनों tangent जो previous tangent है और previous tangent पे कोई एक point है लिखा हुआ the point on this line from which the point on which on this line from which the other tangents is perpendicular मतलब question में यह कह रहा है कि एक tangent दिया हुआ है parabola दिया हुआ is tangent पे एक और point लेंगे कहीं पे भी तो उस point पे अगर हम उस point से अगर हम इस पराबोला पर टेंजेन बनाएंगे तो यह दोनों टेंजेन के बीच का एंगल 90 डिग्री होगा बोले तो पाइबाइब टू होगा आया समझ में तो कोशन कह रहा है इस अच्छा point पुछ रहा है then the point on this point is the point पुछ रहा है कौनसे point पर से tangent odd drop होगा जिससे कि इन दोनों tangent के बीच का एंगल 90 डिघ्री होगा तो obviously अगर इन दोनों tangent के बीच का एंगल बच्छो 90 डिघ्री है तो 100% यह दोनों tangent जहां opposite intersect कर रहा हो हमवाम अंटकर पॉइंट of intersection वो क्या होगे डालेक्क्तिक्षिंगे तो इस परेबोला का ये पराबोला क्या है ये इ्टक्सेंट न हाँ ये ज्लबालो ये टक्षिस के तो यहाँ प्सह्ट जीम एक इप केंगलिये तो है y square equal to 4a x से compare करोगो तो a की value 2 है तो directrix का equation क्या होता है x equal to minus a तो x equal to minus 2 तो x equal to minus 2 इसका directrix जो होगा वो क्या होगा अब देखो हम लोग ना थोड़ा गलत figure मैं जान कैसा बनाया यह नहीं कि question तो मेरे को पहले समझ मैं के तरह कैसे करना और क्या होगा answer मैं जान कैसा figure बनाया कि अब देखो इसका real figure बनाता हूँ real photo देखो कैसा होगा तो directrix का equation क्या होगा यहां पर x equal to minus 2 अब सुनो तो हम यह कहेंगे कि कि real photo बनाए तो जो अज ऐसा सोचो point of intersection तो इसका क्या होगा directrix पर लाई करेगा तो मतलब उसका x-coordinate minus 2 होगा ढूंडो तो कहीं पर x-coordinate minus 2 है सिर्फ एक ही option में है minus 2 तो हम कह सकते हैं डी इसका answer है आ गया डी तो आपको कह सार आपने minus 2,0 आप ले रहे हैं अगर मैं इस कर देखो अब मैं तुम लोग को ना सब्सक्राइब करवाता हो थोड़ा यह मिटा रफ कर देता हूं सब्सक्राइब को यूज नहीं है वीडियो को पॉजर के मैं लिए आंसर भी आ गया अपना ठीक है ना देखो आप लागे चलेंगे तो यह जो रियल टेंजेंट पहले से गिवन टेंजेंट है यह कहां पर कोई एक ही सगा ना कि जो नए वाला टैंजन को इंटर्शेट करेगा और जहां पर इंटर्शेट करेगा वह X-axis पहीज ही तो करेगा तर्णा कि यह जो डाएरेक्ट्रिक्स है और यह जो टैंजेंट है यह दोने ऑख दुसर的 house ठ हाँ उसके न और गूंहें हो सकते हैं क्योंकि अब मैं अगर ये वाला लूँ तो यहाला पॉइंट मैं कैसे लूँगा बताओं क्योंकि अगर इस वालेBACK को लेके tagen बनाओं तो तो क्या यह इसी स्ट्रेट लाइग कर रहा नहीं कर रहा नहीं बना सकते हैं तो नहीं हो सकता तो वहीं एक पॉइंट हो सकता है यहां पर आरे बात समझें तो और तो कोई पॉइंट नहीं हो सकता है क्योंकि डारेक्टिक्स भी एक मैंभी हए तो आज के लिए हंवट एक हूं मैं वर्क लिख समझ गया । अबस्तिक अंचाही नहीं तक लिए और टैंजेंस हैं अगर तो वो कहां और पर होंगे डारे टरीक्ट पर ही तो होंगे पराइंदुकलर टेंजेंट है तो उनके on must एक ओंडू अगर एक सिर्टेनल को माःनश च्योगहाएक से माइनट आप्लिप गाएक सेट चसरीह यृट और दुस्रीह होन। और बाकि के कमेंट में आंसर बताना है कॉमन टेंजिन के कुशन है और यह अपना एडवांस में या आप आई टी बोल दो आई एटी में आया हुआ कुशन है मुझे यह तो नहीं याद है बट यह आया हुआ प्रिविएस यह आया हुआ कुशन है एडवांस में आया हुआ सवाल है ठी के कमेंट में आंसर बताना है ठीक है तो हमारा पेराबोला हो गया जैसा कि मैं पहले बोल चुका हूँ पैराबोला करेंगे और भी कोशन करेंगे उसके लिए हम अलग क्लास लगाएंगे अब ये जो प्लेलिस्ट हमारा होगा जो कॉनिक सेक्षन वाला प्लेलिस्ट है इस वाले क्लास में हम लोग सॉरी अगला कुशन स्वरी अगला टॉपिक एलिप्स इसकार करेंगे और इसका अंसर कमेंट करके बताना है बाए झींष स्क्ष्पिक एंसर करेंगे और दो करेंगे बताना है इस कंपार आए है प्लिस्ट और कर लोग करेंगे बाए grad वता जग उएर्ड़ करेंगे उन